नई फ़ाइल ओपन करने से शुरुआत करेंगे। अब आप फोटोशॉप फ़ाइल क्रिएट करने का तरीका जानते हैं। ब्रश आइकन खोजें, ये यहाँ है। इसे क्लिक करें और ड्रॉ करें। यह आपको स्कूल के दिनों की याद दिलाता है है ना? आइए देखें ये कितने मिलते जुलते हैं। गौर करें कि ब्रश कितना नरम है। ठीक वैसे ही जैसे पानी के रंग का इस्तेमाल करते समय ब्रश के स्ट्रोक्स दिखते थे। कीबोर्ड की ब्रैकेट्स कीज को दबाकर ब्रश साइज़ को बड़ी आसानी से बढ़ाया या घटाया जा सकता है। इस तरह देखें कि ब्रश के बाल कितने नरम हैं। हम ओपेसिटी बदलकर स्ट्रोक्स को पारदर्शक बना सकते हैं। ध्यान से देखिए, मैं ओपेसिटी को 100 प्रतिशत पर रीसेट कर देता हूँ और पेंसिल टूल का इस्तेमाल करता हूँ। अब पेंसिल की लकीरों के लिए वापस जाएँ और ब्रश टूल आइकन पर राइट क्लिक करें। वहाँ पर पेंसिल टूल है, इसे सिलेक्ट करें और ड्रॉ करें। पेंसिल स्ट्रोक और ब्रश स्ट्रोक के बीच का फ़र्क देखें। पेंसिल स्ट्रोक के छोर मोटे या गहरे होते हैं, जिससे वह एक अच्छा ड्राइंग टूल बनता है और ब्रश के हल्के स्ट्रोक्स इसे पेंट का अच्छा टूल बनाते हैं। पेंसिल के साथ किस चीज़ की जोड़ी होती है? जी हाँ, इरेजर की। और फोटोशॉप के पास ये टूल भी है। इसका आकार आम इरेजर या रबर जैसा ही होता है। गौर से देखिए, लकीर का नामो निशान भी नहीं है। आइए मैं समझाता हूँ कि ये कैसे हुआ। इरेजर ने अभी हमारे द्वारा चुने गए बैकग्राउंड कलर में लकीर पर पेंट किया है। देखिए, अब देखिए, मैं बैकग्राउंड कलर बदलकर इरेजर का इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन वह पेंट दिखा रहा है।
इसलिए इरेजर से इरेजर जैसा काम करवाने के लिए बैकग्राउंड कलर को बहुत ध्यान से चुनना चाहिए। ब्रश की तरह ही ब्रैकेट कीज को दबाकर इरेजर की साइज़ को बड़ी आसानी से बढ़ाएँ या घटाएँ। जितनी बार चाहें उतनी बार दबाएँ। सब कुछ गायब हो गया, मिट गया। और अब एक जादुई टूल देखें। ये है कलर रिप्लेसमेंट टूल। मैं इमेज फ़ाइल पर काम करूँगा। रिप्लेसमेंट टूल साइज़ बढ़ाएँ और जूम इन करें। अब ध्यानपूर्वक देखें। मैं जिस कलर पर सबसे पहले क्लिक करूँगा, वह रिप्लेसमेंट टूल द्वारा बदले जाने वाले कलर के तौर पर याद रखा जाएगा। गौर से देखिए, सिर्फ़ मौजूदा फोरग्राउंड कलर नारंगी कलर को काले में बदला जा रहा है। अन्य कलर्स वैसे की वैसे ही रहते हैं। यदि मैं इसे पूरा करता हूँ तो लड़के सफ़ेद, पीले और हरे चौकोनों वाली काली पगड़ी हो जाएगा। लेकिन काला उतना अच्छा नहीं लग रहा। क्या इसे फिर से नारंगी किया जा सकता है? हाँ, क्यों नहीं? एडिट में जाएँ और अंडू रिप्लेसमेंट टूल करें। लेकिन याद रखें, मैं रिप्लेसमेंट को सेव करने के बाद रिप्लेसमेंट टूल को अंडू नहीं कर सकता। उसके बाद मैं फिर से ओरिजिनल कलर पर वापस नहीं जा सकता। बशर्ते मैंने ओरिजिनल इमेज लेयर की कॉपी बनाई हो। बड़ी गलती हो गई। मैं बैकग्राउंड लेयर में ही बदलाव कर रहा था। मुझे पहले ओरिजिनल लेयर की कॉपी बनानी चाहिए। इस तरह हमेशा ओरिजिनल इमेज को बैकग्राउंड की तरह रखें और कोई भी बदलाव करने से पहले उसका डुप्लीकेट बना लें। शेप ड्रॉ करने के लिए आवश्यक अगला टूल पेन टूल है। ये एक पाथ क्रिएट करता है जिसे सिलेक्शन में बदला जा सकता है, लेकिन पेन टूल ज़्यादा सही शेप देता है। एक खाली फ़ाइल लें और नियमित अंतरालों पर क्लिक करते हुए पाथ बनाना शुरू करें। इस तरह बनाए गए पॉइंट्स को एंकर पॉइंट्स कहा जाता है।
अंत में पहले एंकर पॉइंट पर क्लिक करके पाथ को बंद करें। ध्यान से देखें कि पाथ फोरग्राउंड कलर से भर गया है। एक बार फिर से गौर से देखें। एक अन्य pen tool free form pen एक अनियमित पाथ बनाता है। और वहाँ पर पाथ को एडिट करने के लिए टूल्स है। Convert point tool corner point में एक हल्का या स्मूथ एंकर पॉइंट बनाता है। गौर से देखिए, पाथ को बेहतर बनाने के लिए ज़्यादा एंकर पॉइंट्स की ज़रूरत पड़ती है। ऐड एंकर पॉइंट टूल उनको बनाता है। और डिलीट एंकर पॉइंट टूल की मदद से अनचाहे पॉइंट्स हटा सकते हैं। गौर से देखिए। लेकिन मुझे एक कर्व भी चाहिए। इसलिए कन्वर्ट पॉइंट टूल के साथ पॉइंट्स को ड्रैग करें। इससे दो हैंडल्स निकलते हैं। उनको बाहर की ओर ड्रैग करें और आवश्यक शेप में मोड़ लें। बहुत ध्यान से देखें। अब प्रत्येक पाथ खंडों, पॉइंट्स और दिशा से बना हुआ है और पेन टूल को इनमें से किसी में भी बदलाव करने, शेप क्रिएट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। क्या आपको याद है, इंटरफेस मॉड्यूल में दिखाया गया था कि पाथ्स पैनल कहाँ है? आइए उसे खोलें। हमारे द्वारा क्रिएट किया गया प्रत्येक पाथ अपने आप पाथ टैब में सेव हो जाता है। इस पाथ सिलेक्शन टूल की मदद से इसे सिलेक्शन में बदलें। आइए अब इसे कलर करें। सबसे पहले कलर चुनें। अब बकेट टूल का इस्तेमाल करके उसे भरें। लेकिन मुझे ग्रेडेड कलर चाहिए, इसलिए हम फोरग्राउंड और बैकग्राउंड के तौर पर दो अलग अलग कलर चुनेंगे।
ग्रेडियंट टूल चुनें और उसकी लाइन को पूरे शेप में ड्रैग करें। ड्रैग की जाने वाली लंबाई और एंगल ग्रेडियंट निर्धारित करेगा। यहाँ पर हमारा ड्रॉ मॉड्यूल समाप्त हो।